नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। BPSC उनहत्तरवीं मुख्य परीक्षा का एडमिट कार्ड जारी। लगातार तीन दिन कॉलेज से गायब रहना पड़ेगा महंगा। बिहार में दो जोड़ी ट्रेनों के परिचालन अवधि में विस्तार। नालंदा की Riya Raj ने जीता मिस टीन इंडिया 2023 का खिताब। सेंचुरियन में रिकॉर्ड तोड़ शतक के बाद केएल राहुल ने ट्रोलर्स को दिया जवाब। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। BPSC उनहत्तरवीं मुख्य परीक्षा का एडमिट कार्ड जारी। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो BPSC उनहत्तरवीं मुख्य परीक्षा में भाग लेने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि BPSC उनहत्तरवीं मुख्य परीक्षा के लिए आयोग की ओर से एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है, जिसे अभ्यर्थी BPSC की आधिकारिक website H T T P S colon slash slash W W W dot B P S C dot B I H dot N I C dot in slash पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। बता दें कि इस परीक्षा का आयोजन तीन जनवरी से होने वाला है, जो कि छह जनवरी दो हज़ार चौबीस तक चलेगा। यह परीक्षा दो पालियों में आयोजित की जाएगी, जिसमें से पहली पाली की परीक्षा सुबह साढ़े नौ बजे से शुरू होगी और दोपहर साढ़े बारह बजे तक चलेगी। वहीं दूसरी पाली की परीक्षा की शुरुआत दोपहर दो बजे से होगी और शाम पांच बजे तक चलेगी। मालूम हो कि यह भर्ती अभियान संगठन में चार सौ पचहत्तर पदों को भरेगा। एक महीने में सात सौ बेरासी गेस्ट टीचरों की हुई छुट्टी। एक तरफ जहां बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा शिक्षक भर्ती परीक्षा के माध्यम से शिक्षकों की बहाली करने का काम किया जा रहा, तो वहीं दूसरी ओर गेस्ट टीचरों को हटाया जा रहा है। बता दें कि एक रिपोर्ट के अनुसार एक महीने में कुल सात सौ बेरासी गेस्ट टीचर्स को हटा दिया गया है। ऐसे में जिन भी गेस्ट टीचर्स को हटाया जा रहा है वो जिला मुख्यालय से लेकर शिक्षा विभाग तक का चक्कर लगा रहे हैं और रोजगार न छिनने की गुहार लगा रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वर्ष दो हज़ार अठारह में शिक्षकों की कमी को देखते हुए पहली बार उच्चतर माध्यमिक स्कूलों में गेस्ट टीचरों की बहाली की गई थी। पोस्ट ग्रेजुएट और बीएड करने वाले लोग अतिथि शिक्षक बने। मालूम हो कि सबसे अधिक नवादा से कुल अट्ठासी गेस्ट टीचर्स को हटाया गया है। वहीं गोपालगंज में छियासी और गया में पच्चीस गेस्ट टीचर्स को हटाया गया है। लगातार तीन दिन कॉलेज से गायब रहना पड़ेगा महंगा। उच्च शिक्षा निदेशक प्रोफेसर रेखा कुमारी के द्वारा राज्य के सभी विश्वविद्यालयों के प्राचार्यों को आदेश देते हुए यह निर्देश दिया गया है कि बिहार के कॉलेज और यूनिवर्सिटी में अब लगातार तीन दिन नहीं आने पर विद्यार्थी के नाम को काट दिया जाए। उन्होंने कहा कि यह नया नियम चार वर्षीय स्नातक के अलावा पुराने बैच के छात्रों के लिए भी लागू किया जाए। उच्च शिक्षा निदेशालय के द्वारा कहा गया कि कक्षाओं में पचहत्तर प्रतिशत उपस्थिति के लिए पूरी तरह सख्ती बरती जाए। कॉलेज के बाद पीजी विभाग में भी इस व्यवस्था को लागू किया जाना चाहिए। मालूम हो कि पहले चार वर्षीय स्नातक में एक महीने में पचहत्तर फीसदी हाजिरी नहीं होने पर नाम काटने का निर्देश दिया गया था, लेकिन अब उच्च शिक्षा निदेशालय के द्वारा इसमें सख्ती अपनाते हुए लगातार तीन दिन अनुपस्थित रहने वाले छात्रों के भी नाम काटने के निर्देश दिए गए हैं।
राजभवन ने मुख्य सचिव से की kk Pathak की शिकायत। राज्यपाल के प्रधान सचिव रॉबर्ट एल चोंगतू के द्वारा बिहार के मुख्य सचिव को उच्च शिक्षा को लेकर पारित कुछ आदेशों का हवाला देते हुए एक पत्र लिखा गया है, जिसमें कहा गया है कि शिक्षा विभाग के द्वारा उठाए गए कुछ कदमों के कारण राज्य का शैक्षणिक माहौल खराब हो गया है। ऐसे में इस संबंध में मुझे राज्यपाल के द्वारा निर्देश दिया गया है कि मैं आपसे इस मामले में तत्काल आवश्यक कार्रवाई करने का अनुरोध करूँ। राज्यपाल ने माना है कि शिक्षा विभाग के आदेश से ऐसा प्रतीत होता है कि विभाग राज्य के शैक्षणिक माहौल को बर्बाद करना चाहता है। राजभवन के द्वारा शिक्षा विभाग के कुछ विशेष आदेशों को असंवैधानिक मानते हुए कड़ी आपत्ति दर्ज कराई गई है। अब राज्य में सरपंचों को मिला बड़ा अधिकार। बिहार सरकार के पंचायती राज विभाग के द्वारा राज्य के सभी जिलाधिकारी, उप विकास आयुक्त एवं पंचायती राज अधिकारी को पत्र भेजकर जानकारी देते हुए बताया गया है कि बिहार सरकार की ओर से एक बार फिर से ग्रामीण कचहरी को बड़ा अधिकार देते हुए वंशावली बनाने का आदेश दे दिया गया है। इसमें वंशावली निर्गत करने के लिए सक्षम प्राधिकारों को सूचना दी गई है। वहीं मिली जानकारी के अनुसार विभाग की तरफ से वंशावली बनाने की समय सीमा भी तय कर दी गई है। इसको लेकर पाँच दिसंबर को मुख्य सचिव की अध्यक्षता में बैठक हुई थी, जिसमें पंचायती राज विभाग को वंशावली निर्गत करने के सक्षम प्राधिकार घोषित करने और अन्य प्रक्रियाओं के निर्धारण का जिम्मा दिया गया था, जिसके बाद अब यह फैसला लिया गया है। बिहार में दो जोड़ी ट्रेनों के परिचालन अवधि में विस्तार। यात्रियों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए रेलवे की ओर से बिहार में दो जोड़ी यानी कि कुल चार ट्रेनों के परिचालन अवधि में विस्तार किया गया है। बता दें कि जिन दो जोड़ी ट्रेनों के परिचालन अवधि में विस्तार किया गया है उसमें गाड़ी संख्या शून्य एक छह छह पाँच रानी कमलापति अगरतला स्पेशल रानी कमलापति से चार जनवरी दो हजार चौबीस से अट्ठाईस मार्च दो हजार चौबीस तक प्रत्येक गुरुवार को परिचालित की जाएगी। इसके अलावा गाड़ी संख्या शून्य एक छह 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 अगरतला रानी कमलापति स्पेशल अगरतला से सात जनवरी दो हजार चौबीस से इकतीस मार्च दो हजार चौबीस तक प्रत्येक रविवार को परिचालित की जाएगी। गाड़ी संख्या शून्य पाँच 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 तीन पाटलिपुत्र गया स्पेशल पाटलिपुत्र से एक जनवरी दो हजार चौबीस से इकतीस मार्च दो हजार चौबीस तक प्रतिदिन परिचालित की जाएगी और गाड़ी संख्या शून्य पाँच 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 चार गया पाटलिपुत्र स्पेशल गया से एक जनवरी दो हजार चौबीस से इकतीस मार्च दो हजार चौबीस तक प्रतिदिन परिचालित की जाएगी। ऑटो की छत पर बने तहखाने से तीन सौ अड़तीस बोतल शराब बरामद। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ हैं, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन इससे जुड़े मामले सामने आते रहते हैं। शराब तस्करों के द्वारा नए नए तरीके से तस्करी को अंजाम दिया जा रहा है। बता दें कि ताजा मामला गया जिले के शेर घाटी का है, जहां उत्पाद विभाग की टीम के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर ऑटो की जाँच करने के दौरान उसके छत पर बने तहखाने से तीन सौ अड़तीस बोतल विदेशी शराब बरामद किया गया है और साथ ही इस दौरान उत्पाद विभाग की टीम के द्वारा दो तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है, जिसकी पहचान छोटू कुमार और शंभू पासवान के रूप में की गई है। इस बारे में गया उत्पाद विभाग के सहायक आयुक्त प्रेम प्रकाश के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि इस मामले को लेकर उत्पाद विभाग की टीम के द्वारा आगे की कार्रवाई की जा रही है।
नालंदा की Riya Raj ने जीता मिस टीन इंडिया 2023 का खिताब। बिहार में स्थित ज्ञान की धरती नालंदा के सरमेरा प्रखंड अंतर्गत गोविंदपुर गांव निवासी राजेश रोशन की बेटी Riya Raj के द्वारा नेशनल लेवल क्राउनिंग में मिस टीन इंडिया 2023 का खिताब अपने नाम किया गया है। बता दें कि Riya Raj ने राजधानी दिल्ली में डीके पेजेंट की ओर से देश के सबसे बड़े national beauty pageant pride of India में हिस्सा लिया था, जिसमें मिस मिसेज व मिस टीन 2023 के स्टेट विनर क्राउनिंग किया गया था। इस शो में देश के विभिन्न प्रदेशों से कुल 30 प्रतिभागियों ने हिस्सा लिया था। उसी में Riya Raj को pride of India Miss India 2023 में मिस बिहार स्टेट विनर के टाइटल से सम्मानित किया गया। रिया की इस उपलब्धि से परिजनों में खुशी का माहौल है। सीएम nitish ने पूर्व केंद्रीय मंत्री स्वर्गीय अरुण जेटली की आदमकद प्रतिमा पर किया पुष्प अर्पित। आज पूर्व केंद्रीय मंत्री स्वर्गीय अरुण जेटली जी के जन्म दिवस पर राजकीय जयंती समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर और बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar के द्वारा उनकी आदमकद प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उन्हें भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित की गई। इस अवसर पर उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव, जल संसाधन सह सूचना एवं जनसंपर्क मंत्री संजय कुमार झा, परिवहन मंत्री शीला कुमारी समेत अन्य गणमान्य लोगों के द्वारा और सामाजिक एवं राजनीतिक कार्यकर्ताओं के द्वारा भी स्वर्गीय अरुण जेटली जी की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की गई। इस अवसर पर सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के कलाकारों द्वारा आरती पूजन, बिहार गीत एवं देशभक्ति गीतों का भी गायन किया गया। देवेश चंद्र ठाकुर ने खुद के खिलाफ हो रहे साजिश का किया खुलासा। बिहार विधान परिषद के सभापति देवेश चंद्र ठाकुर के द्वारा सीतामढ़ी के डुमरा स्थित अथरी कोठी में प्रेस वार्ता कर बताया गया कि उनके खिलाफ जिले में महागठबंधन के दो नेताओं के द्वारा साजिश रची जा रही है, जो ठीक नहीं है। उन्होंने कहा कि अगर लोकसभा चुनाव में सवर्ण के द्वारा पिछड़ों और अति पिछड़ों को जीतकर लोकसभा और विधानसभा भेजा जाता रहा है तो एक बार सवर्ण को मौका मिलना चाहिए। वहीं सभापति ने कहा कि वो उन नेताओं को nitish kumar, तेजस्वी यादव और Lalan singh के पास ले चलेंगे और उनसे यह कहवा देंगे कि पार्टी ने ही उन्हें सीतामढ़ी से लोकसभा चुनाव लड़ने को कहा है। पूर्व सांसद कहते हैं कि बहत्तर साल में जो काम नहीं हुआ वो उन्होंने पांच साल में कर दिया, जबकि एमपी फंड से होने वाले कार्य को गिनाते हैं। शर्म नहीं आती उन्हें ऐसी बात करते हुए। नागेंद्र यादव तीन तीन बार क्षेत्र में रहे, किसी को कोई शिकायत नहीं दी। एनडीए में शामिल होने के सवाल पर सीएम nitish ने साधी चुप्पी। आज बिहार की राजधानी पटना में अरुण जेटली के जयंती पर राजकीय समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव भी शामिल हुए। वहीं इस दौरान जब उनसे मीडिया के द्वारा दिल्ली में होने वाली बैठक को लेकर कुछ सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि दिल्ली में होने वाली बैठक एक आम बैठक है, इसमें अधिक चिंता वाली बात नहीं है। वहाँ राष्ट्रीय कार्यकारिणी और राष्ट्रीय परिषद की बैठक होगी। हर साल में एक बार हम लोगों की मीटिंग का एक परंपरा है, इसलिए उसी की मीटिंग है, ऐसा कुछ खास नहीं है। वहीं जब उनसे एनडीए में शामिल होने को लेकर मीडिया से सवाल पूछा गया तो उन्होंने इसका कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि मुस्कुराकर सबका अभिवादन कर सवाल को अनसुना करने की कोशिश करते हुए निकल गए।
सम्राट चौधरी का सीएम nitish पर हमला। भाजपा के बिहार प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar पर हमला बोलते हुए कहा गया कि उनको जदयू से कोई मतलब नहीं है और nitish kumar के लिए दरवाजा अभी नहीं खुला है। इसके साथ उन्होंने भाजपा में जदयू की वापसी पर कहा कि इसकी दूर दूर तक कोई संभावना नहीं है। भाजपा के केंद्रीय नेतृत्व ने भी साफ कर दिया है कि अब nitish kumar के लिए दरवाजा बंद है तो फिर इस पर कोई सवाल ही नहीं रह जाता। इसलिए इन सब बातों पर हम लोग कहीं से ध्यान नहीं दे रहे हैं। हम अपनी तरफ से बिल्कुल साफ है, जदयू में जो भी उठापटक की स्थिति बनी हुई है, इस पूरे मामले में हमारा कोई रुचि नहीं है। भाजपा का मात्र एक संकल्प है कि लोकसभा और विधानसभा में देश और राज्य में अपनी सरकार बनानी है। Lalan singh के इस्तीफे की बात पर भड़के तेजस्वी यादव। इन दिनों राजनीतिक गलियारों में ऐसी खबरें चल रही हैं कि जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan singh अपने पद से इस्तीफा दे सकते हैं। वहीं अब इस पर आज बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा मीडिया से बातचीत करते हुए अपनी बातें कही गई हैं। उन्होंने कहा कि हम लोगों ने लाखों नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा दिया है। यह किसी को पच नहीं रहा, यही वजह है कि बेकार की खबरें चला रहे हैं। उन्होंने कहा कि मीडिया भी हमारी उपलब्धि को नहीं दिखाती है। इस तरह की पत्रकारिता जो तीन तीन महीने पर इस तरह के आधारहीन खबर चलाने के लिए जागती रहती है और गलत खबर चलाती है, तो इस पर क्या ही कहना है। हम लोग इस मामले में कितनी बार सफाई दे भाई। इस मामले पर विजय चौधरी और मुख्यमंत्री nitish kumar ने अपना रुख स्पष्ट कर दिया है। फिर भी आप लोग एक ही सवाल पूछ रहे हैं, अगर लोगों को नहीं मानना है तो ना माने, इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं। सेंचुरियन में रिकॉर्ड तोड़ शतक के बाद केएल राहुल ने ट्रोलर्स को दिया जवाब। दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ खेले जा रहे पहले टेस्ट मैच में केएल राहुल के द्वारा शतक के साथ कई रिकॉर्ड अपने नाम किए गए। वहीं मैच के बाद उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि जाहिर तौर से यह मुश्किल है, जब आप अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खेलते हैं तो आपको एक क्रिकेटर के रूप में, एक इंसान के रूप में और व्यक्तिगत तौर से चुनौती मिलती है। साथ ही सोशल मीडिया का दबाव होता है। जब आप शतक बनाते हैं तो लोग वाह वाह कहते हैं, लेकिन तीन चार महीने पहले लोग मुझे गाली दे रहे थे, तो अब यह खेल का हिस्सा है। यह मुझे प्रभावित करता है, मैं यह नहीं कहूंगा कि यह मुझे प्रभावित नहीं करता। उन्होंने कहा कि जितनी जल्दी आप यह समझ लेंगे कि आप जितना सोशल मीडिया की निगेटिविटी से दूर रहेंगे, आपकी मानसिकता और खेल उतना बेहतर होगा, आप बेहतर प्रदर्शन कर पाएंगे और आप उस मानसिकता में रहेंगे अगर आपको पता होगा कि इनसे दूरी कैसे बनानी है। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी गुरुवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपये और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपये प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य सात रुपये और डीजल चौरानवे दशमलव सात नौ रुपये प्रति लीटर मिल रहा। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात एक रुपये और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव तीन नौ रुपये प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव पाँच छह रुपये और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव दो पाँच रुपये प्रति लीटर है निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव आठ पाँच रुपये और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव पाँच पाँच रुपये प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव तीन पाँच रुपये प्रति लीटर और डीजल पंचानवे दशमलव नौ नौ रुपये प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, BPSC उनहत्तरवीं मुख्य परीक्षा की शुरुआत कब से हो रही है? ऑप्शन ए तीन जनवरी, ऑप्शन बी छह जनवरी, ऑप्शन सी नौ जनवरी, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 3 जनवरी। अगला सवाल, नवादा से कितने गेस्ट टीचर्स को हटाया गया है? ऑप्शन ए सात सौ बेरासी, ऑप्शन बी छियासी, ऑप्शन सी अट्ठासी, ऑप्शन डी पच्चीस। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी अट्ठासी। अगला सवाल, पूर्णिया में आज डीजल की कीमत क्या है? ऑप्शन ए चौरानवे दशमलव शून्य चार, ऑप्शन बी चौरानवे दशमलव सात नौ, ऑप्शन सी पंचानवे दशमलव तीन नौ, ऑप्शन डी पंचानवे दशमलव पाँच पाँच। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी पंचानवे दशमलव तीन नौ रुपए। अगला सवाल, pride of India Miss India 2023 में मिस बिहार स्टेट विनर के टाइटल से किसे सम्मानित किया गया? Option A Riya Raj, option B Nandini Gupta, option C Shreya Punja, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए Riya Raj. अगला सवाल, बिहार में कितने ट्रेनों के परिचालन अवधि में विस्तार हुआ है? ऑप्शन ए एक, ऑप्शन बी दो, ऑप्शन सी तीन, ऑप्शन डी चार। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी चार। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है उमेश सिसदेव, रवि कुमार राम, रनु गोलू कुमार, राजकुमार, ऋषिकेश शाह, मोहम्मद सकीर हुसैन, राजकिशोर महतो, सदुल्ला पलवी, रंजीत मिश्रा, अनवर करीम खान, बाबूलाल मरांडी, सुजीत कुमार, रमन कुमार, धीरज कुमार, नौशद राजा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, सोशल मीडिया का इस्तेमाल करना आपके अनुसार गलत है या सही और क्यों? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।